हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। आज की वीडियो में हम चैप्टर करेंगे issue of debenture with terms of redemption, यानी कि ये इस चैप्टर का पार्ट नंबर फाइव होने वाला है। तो इस चैप्टर में स्पेशल क्या है कि इस बार जो हम डिबेंचर को इश्यू कर रहे हैं वो Redemption के पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं, यानी कि इस बार हमें Redemption को बेस बना के यहाँ पे इश्यू वाली एंट्री पास करनी है। और हमारे माइंड में होगा कि Redemption कितने तरीके से हो सकता है, पार पे और प्रीमियम पे। डिस्काउंट पे कभी भी Redemption नहीं होता है। जैसे मैं यहीं पे आपको मेंशन करके दिखा देता हूँ कि हमेशा जो Redemption है, इश्यू तो किसी पे भी हो सकता है, Redemption हमेशा या तो प्रीमियम पे होगा और या फिर पार पे होगा, ठीक है। लेकिन डिस्काउंट पे Redemption कभी भी नहीं होगा। जबकि जो इश्यू है, issue of debenture आप तीनों केसेस में कर सकते हो, यानी कि पार पर भी इश्यू कर सकते हो और प्रीमियम पर भी आप डिबेंचर को इश्यू कर सकते हो और डिस्काउंट पर भी आप इश्यू कर सकते हो, ठीक है। पार का मतलब है कि हंड्रेड का डिबेंचर हंड्रेड में ही बेच दिया, प्रीमियम का है हंड्रेड का डिबेंचर एक सौ दस में बेच दिया, और डिस्काउंट का मतलब है हंड्रेड का डिबेंचर जो फेस वैल्यू वाला था उसको आपने नाइन्टी एट या फिर नाइन्टी में सेल कर दिया, कम में बेच दिया। तो ये यहाँ पर बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। तो इस बार हमें कौन कौन सी यहाँ पे एंट्री करनी है, डिबेंचर का मीनिंग हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस वाले पार्ट में, तो हमें दोबारा इस वाली चीज़ पे नहीं जाना है। बस आपको एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट ये समझना होगा कि इस बार क्या है, यानी कि ऐसा इस वाले पार्ट पे ऐसा स्पेशल क्या है कि जो पिछले वाले पार्ट में हमने कवर नहीं किया। तो नॉर्मली कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि कंपनी को फंड की नीड है, पैसे की नीड है, तो पब्लिक के पास जाती है और उनको डिबेंचर दे देती है, बदले में उनसे पैसे ले लेती है, ठीक है। ये होता है पहला राउंड, फर्स्ट वाली स्टेज, ठीक है। यहाँ पर डिबेंचर के थ्रू पैसा आ रहा है कंपनी के, तो कंपनी का ऑब्जेक्ट जो फंड रेज करने से रिलेटेड है वो कंप्लीट हो रहा है यहाँ पे, और डिबेंचर होल्डर को यहाँ पे डिबेंचर मिल जाते हैं और इन पर पर मंथ या फिर एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के हिसाब से इनको इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर मिलता रहता है। तो यहाँ पे दोनों को बेनिफिट होते रहते हैं, ठीक है। अब कंपनी ने डिबेंचर को सेल थोड़ी ना किया कि परमानेंट ही सेल कर दिया कि उसको कभी वापस नहीं लगे, डिबेंचर को इश्यू किया जाता है। अब दस साल के बाद या फिर पंद्रह साल के बाद जो भी इनका टाइम पीरियड फिक्स था उसके बाद डिबेंचर वापस से कंपनी के पास ऐसे आ जाते हैं यहाँ पे, और जो भी लमसम अमाउंट का डिबेंचर होल्डर से लिया हुआ है कंपनी ने वो उनको लौटा देते हैं विद द इंटरेस्ट. इंटरेस्ट को ऐड करके उस लमसम वाले अमाउंट को बेसिकली लोन की फॉर्म में हम मानते हैं, वो अमाउंट लौटा देती है। तो अब हमें लौटाते टाइम, अब हमें डिबेंचर को लौटाते टाइम वाली एंट्री करनी है बेसिकली। चलिए, तो यहाँ पर टोटल केस बन सकते हैं छः।
इश्यू का मैंने बताया कि यहाँ पे पार पर भी हो सकता है, डिस्काउंट पर भी हो सकता है, प्रीमियम पर भी हो सकता है। इश्यू के रिगार्डिंग यहाँ पर कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है, लेकिन Redemption के रिगार्डिंग यहाँ पे है कि हम डिस्काउंट पर कभी भी Redemption नहीं करेंगे, ठीक है। और Redemption बेसिकली यहाँ पर हंड्रेड और सॉरी पार और प्रीमियम में हो सकती है। तो सबसे पहले तो आपको मीनिंग समझना कि Redemption का मीनिंग क्या है। Redemption का मीनिंग है जो भी पैसा कंपनी ने डिबेंचर होल्डर से लिया है अब उसको लौटाना है, रीपे करना है, ठीक है। और डिस्काउंट का केस यहाँ पर क्यों नहीं होता, अगर आपको लॉजिक वाइज समझना है तो देखिए कंपनी, चलो यहीं पे समझा देता हूँ। ये एक कंपनी है, डिबेंचर होल्डर को बोलते हैं कि आप हमें हंड्रेड रुपीज़ दे दीजिए, एक डिबेंचर होल्डर को बोलते हैं। और जब Redemption की बारी आएगी ना, मैं आपको नाइन्टी रुपीज़ दूँगा। तो क्या प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल है? डिबेंचर होल्डर क्यों देंगे इनको कि आज मैं आपको सौ रुपये दे रहा हूँ लोन की फॉर्म में और कल मेरे को एक सौ दस, एक सौ बीस मिलना चाहिए, ऐसा वो एक्सपेक्ट करके बैठा हुआ है। लेकिन वो बोला कि हम आपको नाइन्टी रुपीज़ देंगे, तो ऐसे में तो डिबेंचर होल्डर का लॉस हो जाएगा। तो इसीलिए इश्यू के टाइम पर आप डिबेंचर को पार पे कर सकते हैं, लेकिन Redemption जब रीपेमेंट की बात आएगी तब आप जो है डिस्काउंट पर नहीं बेच सकते हैं। हंड्रेड का हंड्रेड दे सकते हैं, हंड्रेड का एक सौ दस दे सकते हैं, सो that debenture holder को बेनिफिट है यहाँ पर। तो ये भी समझ लिया हमने कि कभी भी issue of debenture redemption, redemption जो है बेसिकली डिस्काउंट पर क्यों नहीं होता है, वो भी केस हमने समझ लिया है। अब देखिए यहाँ पर बेसिकली छः केस आने वाले हैं, ठीक है, और इन छः केस से रिलेटेड हमें एंट्री करनी है। और 99% है कि यहाँ से सीबीएसई बोर्ड एकदम से पूछता है, यानी कि इश्यू ऑफ शेयर्स में से भी आपसे आठ एंट्री के रिगार्डिंग पूछ सकता है, Purchase consideration का भी यहाँ से आ सकता है, लेकिन ये वाला एक ऐसा टॉपिक है जो कि हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, क्योंकि ये वाला केस कभी भी शेयर्स के अंदर कवर नहीं होता, ये बिल्कुल डिफरेंट है शेयर से। तो चलिए पहला केस क्या कहता है, इश्यूड एट पार, यानी कि हमने अगर डिबेंचर को पार पर इश्यू किया है, ठीक है, अगर डिबेंचर को हमने पार पर इश्यू किया है और रिडीमेबल एट पार, और पार पर ही हमें उसको रिडीम करना है, यानी कि हंड्रेड का डिबेंचर जो आज हमने लिया है कल को अमाउंट लौटाते टाइम भी हमें हंड्रेड रुपये ही देने हैं। तो इस केस में क्या एंट्री बनेगी? तो सबसे पहले ये समझना है कि यहाँ पर ये रिडीमेबल वाली जो एंट्री होते हैं, यहाँ पर एक ही अकाउंट हमें ओपन करना है, एप्लीकेशन अकाउंट या फिर एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट अकाउंट भी आप लिख सकते हो। तो एक तो ये बात रखने कि यहाँ पर भी आठ एंट्री नहीं होगी, ड्यू रिसीव ट्रांसफ़र, सिर्फ एक ही होगी एप्लीकेशन की, और उसी एप्लीकेशन के पैसे को जो डिबेंचर अकाउंट में हमने ट्रांसफ़र करना होता है। ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। तो पहली होगी रिसीव करने की एंट्री और उसके बाद जो ट्रांसफ़र की या फिर इश्यू करने की। चलिए फिलहाल ये हमारा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप फिलहाल मेन ही एंट्री पाइए। तो पहली हो जाएगी bank account debit to debenture application account. पैसा आया है बैंक में फर्म के पास, और किसके नाम से है, एप्लीकेशन के नाम से है, और इसी एप्लीकेशन अकाउंट को जो हमने क्रेडिट किया है प्रीवियस वाली एंट्री में, नेक्स्ट वाली एंट्री में इसको डेबिट कर देना है और डिबेंचर परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट में ट्रांसफर कर देना है, सेम ही अमाउंट, यानी कि पार टू पार चल रहा है, हंड्रेड टू हंड्रेड चल रहा है, सिंपल सा केस रहना है यहाँ पे। इसके बाद सेकंड केस है, ये था आपका फर्स्ट केस, ये है सेकंड केस। सेकंड केस कहता है issued at premium and redeemable at par, यानी प्रीमियम का मतलब है कि जब हमने डिबेंचर को पब्लिक को दिया, इश्यू किया तो एक सौ दस रुपये वहाँ से आए, और अब हमें जब रिडीम करना, रीपेमेंट करनी है तो हमें सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ ही दे दें हैं, ठीक है। तो इस केस में क्या है कि bank account debit to debenture, भाई सबसे पहले अमाउंट कितना मिला आपको, एक सौ दस मिला ना, तो आपको पहली एंट्री एक सौ दस से ही करनी है। और रिडीमेबल एट पार है तो यहाँ पर डिबेंचर अकाउंट में तो हमेशा से ही फेस वैल्यू आती है, जो यहाँ पर पैसा आया है एप्लीकेशन उसी यहाँ पे क्रेडिट कर देना है, सॉरी डेबिट कर देना है, सेम अमाउंट यहाँ पे ट्रांसफ़र कर देना है। तो आपको याद नहीं करना, बस ट्रांसफ़र करना है, लॉजिक समझना है। और यहाँ पर बस एक नई एंट्री आ जाएगी, वो ये है to security premium reserve account, यानी कि जो हमने यहाँ पर प्रीमियम पर इश्यू किया था, यानी कि जो टेन रुपीज़ एक्स्ट्रा, वो हमने क्रेडिट कर देना है, बिल्कुल पहले की तरह। इसके बाद थर्ड वाला केस देखिए। थर्ड वाला केस है कि इश्यूड एट डिस्काउंट, कि डिबेंचर को हमने डिस्काउंट पर इश्यू कर दिया, मान लेते हैं नब्बे रुपये में, ठीक है, और अब हमें पेमेंट करनी है पार की, यानी कि हंड्रेड रुपीज़ की। हम्म। यहाँ पर हमने हंड्रेड रुपये की पेमेंट करनी है, ठीक है। डिस्काउंट का मतलब नाइन्टी रुपये ले सकते हो और पार का मतलब फेस वैल्यू हंड्रेड ले सकते हो। तो बैंक सबसे पहले हमारे पास पैसा कितना है, नाइन्टी आया ना, तो पहली एंट्री तो यहाँ से होगी, bank account debit ninety rupees, क्योंकि डिस्काउंट पे क्या तो नाइन्टी के, प्रीमियम पे किया तो पहली एंट्री भी एक सौ दस से, और पार पे किया तो पहली एंट्री भी हंड्रेड से। इस तरीके से आपने लॉजिक वाइज कनेक्ट करना है चीज़ों को। तो bank account debit to debenture application account, और सेकंड वाली एंट्री होती है ना, यही हमारी मेन होती है। अब क्योंकि हमने डिस्काउंट पे किया तो discount on issue of debenture में आप टेन रुपीज़ डाल दोगे, नाइन्टी रुपीज़ हमारे आ चुके हैं। और डिबेंचर में मैंने बोला कि हमेशा फेस वैल्यू आती है परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट में, डजेंट मैटर। देखो यहाँ पे प्रीमियम था तो भी परसेंटेज डिबेंचर में हंड्रेड आया, यहाँ पर डिस्काउंट है तो भी डिबेंचर परसेंट में हंड्रेड आया, बस डिस्काउंट था तो आपने डेबिट कर दिया, प्रीमियम था तो क्रेडिट कर दिया। डिस्काउंट हमारा बेसिकली लॉस होता है, इसलिए हम debit all expenses and losses eleventh class से करते आ रहे हैं। और प्रीमियम हमारे लिए गेन होता है, इसलिए इसको क्रेडिट किया है, credit all income and gain, golden rule हमारा यही कहता है। तो ये तीन तो बेसिक बेसिक एंट्री जो कि हमने प्रीवियस भी कवर की हुई है। अब यहाँ से ये जो फोर्थ वाला केस है ना, फोर्थ फिफ्थ और सिक्स, यहाँ से और भी ज़्यादा चांसेस होते हैं एग्जाम में आने के। ये जो राइट वाला पोर्शन जो मैंने पिंक कलर से हेडिंग डाली हुई है, यहाँ से मोस्टली चांसेस होता है। क्यों? क्योंकि ये वाले तीन पॉइंट्स हम ऑलरेडी प्रीवियस वाली क्लास में कवर भी कर चुके हैं, तो ये टॉपिक पहले भी आ चुके हैं, तो रिपीट ही है टॉपिक। लेकिन जो लास्ट के तीन केसेज हैं ये थोड़े से नहीं हुए हैं। तो इशूड एट पार, यानी कि हमने डिबेंचर को हंड्रेड रुपये में इशू किया और रिडीमेबल एट प्रीमियम, और बोला कि जब हम इसको रिडीम करेंगे ना, पेमेंट करेंगे तो एक सौ दस रुपये देंगे। तो पहली एंट्री यहाँ पर होगी हंड्रेड से, ये वाली हंड्रेड से।
ठीक है, पहली एंट्री बिल्कुल सिंपल सी, bank account debit to debenture application, छः के छः के इसमें सेम एंट्री होने वाली है। ठीक है, अमाउंट भी थोड़ा सा चेंज आएगा। इसके बाद जो सेकंड वाली एंट्री इंपॉर्टेंट है, अब देखिए डिबेंचर रिडीम करते टाइम हमें जो पेमेंट करनी है वो 110 पर करनी है, यानी कि जब डिबेंचर हमने लोन लिया, कंपनी ने 10 रुपये का लोन लिया पब्लिक से, ऐसा मानिए, और जब उस लोन की रीपेमेंट की जाएगी तो हम 110 रुपये देंगे, तो क्या ये 10 रुपये का हमें लॉस यहीं पे नहीं दिख रहा है, इश्यू के टाइम पर ही दिख रहा है। तो इसीलिए इस टेन रुपीज़ के लॉस को हम आज ही कवर कर लेंगे। इसको बोलते हैं प्रूडेंस कंसेप्ट, यानी कि फ्यूचर में जो हमने पेमेंट करनी है और उसमें एक लॉस की भी पेमेंट होगी तो उस लॉस की आज ही रिकॉर्डिंग कर लेंगे। प्रूडेंस कॉन्सेप्ट या फिर कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट भी यही कहता है इलेवंथ क्लास से। तो debenture application account debit hundred as it is credit किया था, यहाँ पे डेबिट कर देंगे, और परसेंटेज debenture अकाउंट में हंड्रेड वाली फेस वैल्यू डाल देंगे। अब यहाँ पर जो ये वाला पार्ट है, loss on issue of debenture to premium on redemption. देखिए जब इश्यू के टाइम पर प्रीमियम आया था, यानी कि यहाँ पर इश्यू के टाइम पे प्रीमियम था तो उसको हमने लिखा था सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व, और अगर Redemption के टाइम पर प्रीमियम है तो हमें लिखना प्रीमियम ऑन Redemption. तो सबसे पहले तो ये समझना कि यहाँ पे प्रीमियम की भी दो कैटेगरी है, कि अगर इश्यू के टाइम पर क्या है, अगर इश्यू के टाइम पर है तो हम उसको लिख करते हैं सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट, और अगर Redemption के टाइम पर प्रीमियम है तो उसको लिखते हैं प्रीमियम ऑन Redemption अकाउंट। इसको सेकंड वाली एंट्री हमें इसमें ध्यान रखना, debenture application account debit loss on issue of debenture. अब आपने याद रखना है, अब काफ़ी सारे स्टूडेंट ये भी बोलते हैं क्या इस वाली एंट्री को हम सेपरेटली लिख सकते हैं, इस वाले को, तो आंसर है यस। यानी कि अगर आप चाहो तो इस वाली एंट्री को यहाँ पर या फिर कहीं पर भी <clears throat> लिख सकते हो सेपरेट भी, लेकिन क्योंकि ऑलरेडी हमें दो एंट्री पास करनी है तो एक तीसरी एंट्री को क्यों ऐड करना, हम इसे मर्ज कर लेते हैं, बाकी आप सेपरेट भी कर सकते हो। तो एंट्री क्या करनी है, debenture एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट कहाँ से आया, एज it is हमने यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया है ये वाला, ऐसे बस ये डेबिट क्रेडिट था तो यहाँ पे डेबिट किया, इतना सा चेंजेस है, अमाउंट भी सेम है। इसके बाद परसेंटेज debenture अकाउंट में, इसके बाद सीधा यहाँ पे आ जाना, यहाँ पे थोड़ा स्पेस छोड़ देना और यहाँ पे भी debenture अकाउंट में हंड्रेड डाल देना। अब यहाँ पे हुआ हंड्रेड और हंड्रेड। अब हमें पता है कि प्रीमियम हमें जो करनी है वो सॉरी Redemption जो हमें करना है वो प्रीमियम पे करना है, तो प्रीमियम ऑन Redemption. अब यहाँ पे एक सौ दस और यहाँ पे दस, यानी एंट्री तो मैच नहीं, तो दस रुपये का हमें एक और अकाउंट डेबिट करना है, loss on issue of debenture, यानी दस रुपये का ये वो लॉस है जो हमने issue of debenture के टाइम पर क्रिएट कर दिया। क्यों? क्योंकि हमें प्रीमियम पर Redemption करनी है। समझ में आया? तो यही इसका मेन एंट्री है, इसलिए मैंने इसको हाईलाइट भी करके दिखाया हुआ है।
इसके बाद है सेकंड लास्ट केस, यानी कि फिफ्थ नंबर का केस, जो कि कहता है issued at premium and redeemable at premium. तो ये कहना चाहता है कि हमारा केस यहाँ पर जाएगा एक सौ दस रुपये का शेयर था, ठीक है, सॉरी हंड्रेड रुपीज़ का शेयर था, और इश्यू भी हमने एक सौ दस पे कर दिया, और यहाँ पे Redemption भी एक सौ दस या फिर एक सौ बीस पे करनी है, कुछ भी बोल सकते हो, यानी प्रीमियम टू प्रीमियम केस यहाँ पे जा रहा है। तो बैंक अकाउंट जैसे यहाँ पे मान लेते हैं, इसके अकॉर्डिंग जो हमने केस बनाया है और लिख लेते हैं यहाँ पे, ये यहाँ पर भी पाँच रुपये का प्रीमियम मिल रहा है और यहाँ पर भी प्रीमियम मिल रहा है। तो यहाँ पर पाँच का प्रीमियम है, यहाँ पर दस का प्रीमियम है, ये जाएगा इश्यू के टाइम पर और ये जाएगा Redemption के टाइम पर, और क्योंकि इश्यू के टाइम पर जा रहा है तो यहाँ पर जाएगा सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट, और ये Redemption के टाइम पर जा रहा है तो आपने लिखना है premium on redemption, premium on redemption account, इस तरीके से। तो bank account debit to debenture application, यानी कि इश्यू के टाइम पर हमें दिख रहा है एक सौ पाँच रुपये में क्या है, तो एक सौ पाँच से आपने डालना है, पहली वाली एंट्री यहाँ पे दिख जाती है। इसके बाद यही अकाउंट जो क्रेडिट किया है यहाँ पे हमने डेबिट कर देना है, लो जी कर दिया डेबिट, आप ऐसे याद रख सकते हो। इसके बाद डिबेंचर अकाउंट में फिर से आपने फेस वैल्यू डालनी है, छः के छः के इसमें बिल्कुल सेम है, बस हल्का सा वेरिएशन कहाँ पर आता है, इस वाली एंट्री में आता है और इसमें और इसमें यहाँ पर जो आता है। अब देखिए यहाँ पर दो दो प्रीमियम हो जाएंगे, एक है सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट कितना पाँच रुपये का, और Redemption ऑन प्रीमियम, सॉरी गलत लिख दिया मैंने, यहाँ पे आपने लिखना है premium on redemption account to premium on redemption account एक सौ दस रुपये का, यानी पाँच और दस पंद्रह रुपये का तो यहाँ पे होगा, तो एक सौ पंद्रह तक जानी चाहिए, और पाँच और सौ ये तो एक सौ पाँच ही हो रहा है, मतलब ये तो एक सौ पाँच हो गई यहाँ पे वैल्यू, और यहाँ पर कितना हो गया एक सौ पंद्रह हो गया, यानी कि दस रुपये से हमने एक अकाउंट और डेबिट करना है सो that match हो जाए, तो उसका नाम है loss of issue of debenture account. ठीक है, यही रीज़न है कि हमने इस loss of issue of debenture account के यहाँ पे डेबिट कर देना है। ये वाला भी केस हो गया। इसके बाद है सिक्स्थ वाला केस, और मोस्टली चांसेस फिफ्थ और सिक्स में से आने के पूरे होते हैं। अगर सी बी एस ई वो टफ क्वेश्चन डालने की कोशिश करता है तो कोशिश करेगा फिफ्थ या फिर सिक्स्थ वाला केस डालने के लिए। इसके बाद है डिस्काउंट टू प्रीमियम, इसका मतलब है नाइन्टी रुपीज़, सौ रुपये का शेयर था, हमने उसको नाइन्टी रुपये में इश्यू किया और Redemption के टाइम पर बोला कि आपको वन हंड्रेड टेन रुपीज़ देंगे, तो गैप दिखाई दे रहा है। अब देखो इश्यू के टाइम पर ही हमें पता था कि नब्बे रुपये में बेचा जा रहा है, तो पहली एंट्री नब्बे सौ होगी, और bank account debit to debenture application account, और यही जो टू है क्रेडिट वाला, नेक्स्ट वाली एंट्री में डेबिट भी हो जाएगा, ये भी सीखा हुआ है हमने। और डिबेंचर अकाउंट में भी फेस वैल्यू ही आती है, ये भी कोई नई चीज़ नहीं है, ये भी सीखी हुई है हमने, है ना। बस हमें यहाँ पर क्या सीखना है, एक तो ये यहाँ पर दस रुपये का डिस्काउंट दिख रहा है, discount on issue of debenture, ये कर दो आप दस रुपये से। अब यहाँ पर नाइन्टी और टेन, हंड्रेड रुपीज़ से क्या हो गया, डेबिट हो गया है, और डिबेंचर में हंड्रेड रुपीज़ से गया। अभी प्रीमियम को जैसे ही रिकॉर्ड करेंगे तो यहाँ पे एक सौ दस चला जाएगा, प्रीमियम ऑन Redemption अकाउंट ये वाला कर दिया हमने। अब इसी दस रुपये की रिकवरी के हमें loss on issue of debenture भी डेबिट करना पड़ेगा। तो ऐसे हमारी एंट्री टैली हो जाएगी। जैसे आप अगर इसको देखोगे टोटल करके यहाँ पे ये आ जाएगा एक सौ दस और ये भी एक सौ दस आ गया है ना, ठीक है। और जिन बच्चों को डाउट आता है वे इनको इनको किसी को लगता है कि मैसअप वाली एंट्री हो गई है थोड़ी सी, तो वे सेपरेट भी लिख सकते हैं कि कौन सी वाली एंट्री को, इस वाली को, यानी इस वाली एंट्री को loss on issue of debenture to premium on redemption, इस वाली एंट्री को आप उठा के बेसिकली नीचे भी कर सकते हो। तो ये छः के छः हमने कॉन्सेप्ट कर लिया। अब इससे रिलेटेड एक न्यूमेरिकल देखते हैं। क्वेश्चन कहता है generalise the following transaction, a debenture issued 95, यानी कि हमें इश्यू के टाइम पर पता है कि हमने डिस्काउंट पर Redemption, वो सॉरी डिस्काउंट पर डिबेंचर को इश्यू किया है, और जो रीपेबल है यानी कि पेमेंट है वो पार पे करनी है, तो ये चला जाएगा डिस्काउंट से पार वाला, डीपी, डिस्काउंट से पार वाला केस जाएगा। दूसरा भी हमने क्या किया है, डिस्काउंट से क्या है 95 का क्या है, और ये प्रीमियम वाला, डिस्काउंट से प्रीमियम वाला, और ये भी डिस्काउंट से और ये भी प्रीमियम वाला, और फेस वैल्यू हंड्रेड है तो हंड्रेड को ही कंपेयर करके हमने देखा कि ये डिस्काउंट पे जा रहे हैं तीनों के तीनों cases, discount to par, discount to premium और अगेन डिस्काउंट टू प्रीमियम, ये तो बिल्कुल सेम ही केस ले लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर्स ऑफ debenture इश्यू है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, सिर्फ यही अमाउंट से एंट्री करेंगे। अगर नंबर्स ऑफ debenture इश्यू है तो मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे। तो पहला केस क्या है, bank account debit to debenture application account, ये वाली एंट्री बिल्कुल कॉमन है, सभी में करनी है, यानी कि इस वाली एंट्री में तो कोई चेंज है ही नहीं। छः के छः केस में ये वाली एंट्री बिल्कुल कॉमन है। Bank account debit to debenture application account आपने कर देना है, कर दिया। और उसके बाद यहाँ पे क्या लिखना है आपने कि 95 से करना है, डिस्काउंट का दिख रहा है तो 95 से करना है, यानी कि 95 को ही हमने यहाँ पे डेबिट कर दिया है और 95 को ही यहाँ पर हमने क्रेडिट कर दिया है, ऐसे क्रेडिट कर दिया है। अब इसके बाद जिस एंट्री को हमने अभी ऊपर क्रेडिट किया है टू debenture एप्लीकेशन, नेक्स्ट वाली में उसी को डेबिट करना होता है। लॉजिक है, debenture application account debit ninety five rupees से भी कर दिया हमने, ठीक है, यहाँ पर ये कर दिया 95 से।
नाइन्टी फाइव से कर दिया। इसके बाद है डिबेंचर अकाउंट में हमेशा फेस वैल्यू आती है, तो आपने यहाँ पे लिख देनी है डिबेंचर अकाउंट के सामने यहाँ पे लिख दी हंड्रेड रुपीज़ का डिबेंचर है। अब यहाँ पर discount on issue of debenture पाँच रुपये का है, चलो एंट्री भी हमारे यहाँ पे मैच कर जा रही है और आपका अमाउंट भी यहाँ पे मैच कर जाए। नाइन्टी फाइव और फाइव कितना होता है, हंड्रेड हो गया। इसके बाद सेकंड वाला केस कहता है कि आपने इश्यू करना है नाइन्टी फाइव पे और रिडीम करना है एक सौ पाँच पे। तो पहली एंट्री हमें यहाँ पे दिख रही है कितने से हो जाएगी, bank account debit to debenture application account, ninety five से डेबिट कर दूँ और नाइन्टी फाइव से यहाँ पे क्रेडिट कर दूँ। इसके बाद यही अमाउंट यहाँ पर आ जाएगा नाइन्टी फाइव वाला, और discount on issue of debenture को भी आपने डेबिट कर देना, पाँच रुपये का लॉस है। और डिबेंचर अकाउंट में आपने फेस वैल्यू डाल देनी है जो कि आती है हंड्रेड रुपीज़ की हमेशा। प्रीमियम ऑन Redemption, देखिए सेकंड वाले केस में प्रीमियम है एक सौ पाँच रुपये का है, ठीक है, तो प्रीमियम ऑन Redemption यहाँ पर आपने पाँच रुपये डाल देना है, ठीक है, ये हो गई एंट्री। अब यहाँ पे तो पचानवे रुपये पाँच कितने हो गए, सौ हो गए, यहाँ पे एक सौ पाँच हो गए, यानी पाँच रुपये से यहाँ पे एक और अमाउंट आएगा loss on issue of debenture, और ये वही अमाउंट होता है जो कि हमने लास्ट में क्रेडिट किया होता है उसको डेबिट करना होता है। यानी कि जो हमने, यानी कि डिबेंचर को इश्यू करते टाइम ही हमें पता था कि Redemption के टाइम पर हमें प्रीमियम पर पेमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है, तो ये वो वाली एंट्री है कि प्रीमियम पर हमने पेमेंट करी तो loss on issue of debenture account debit to premium on redemption, पाँच पाँच रुपये से। इसको आप सेपरेट भी कर सकते हो, मर्ज भी कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, pass necessary journal entry relating to the issue of debenture. जो भी हमने टॉपिक किया issue of debenture से रिलेटेड हमने एंट्री पास करनी है कि numbers of debenture issue twenty eight thousand, ten percent debenture का नेम है और उनकी फेस वैल्यू, हर एक डिबेंचर की फेस वैल्यू हंड्रेड रुपीज़ और उसको प्रीमियम पर रिडीम करना है, सॉरी प्रीमियम पर हमने इश्यू करना है और रिडीमेबल एट पार, और पंद्रह परसेंट हंड्रेड का कितना आ जाएगा, पंद्रह रुपये ही आ जाएगा। तो केस यहाँ पर हमारा क्या बनेगा, तो केस हमारे यहाँ पर बनेगा कि एक सौ पाँच का डिबेंचर जो आज हम प्रेजेंट में इश्यू कर रहे हैं ना, वो रिडीम करना है हमने हंड्रेड रुपीज़ पे, ये केस बनता है, यानी प्रीमियम टू पार बन रहा है, डिस्काउंट नहीं बनेगा कभी भी। और नंबर्स ऑफ डिबेंचर को मल्टीप्लाई कर देना बस। देखिए तो bank account debit to debenture application and allotment, यानी कि एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट दोनों के साथ भी आप एंट्री कर सकते हो, और bank account debit to debenture application भी लिख सकते हो। अब देखिए यहाँ पे दो सौ अस्सी लिखा हो जबकि अट्ठाईस हज़ार है, तो दो जीरो और यहाँ पे लिख देते हैं। अट्ठाईस हज़ार डिबेंचर को जब मल्टीप्लाई किया हमने कितने से, debenture issue debenture of rupees at premium. सबसे पहले तो आपको यहाँ पे चेंज करना है, यानी कि हमारा एक सौ पंद्रह पे इश्यू किया है और पार करना है हमने इससे, तो क्या इसलिए मल्टीप्लाई करेंगे हम एक सौ पंद्रह से, तो बत्तीस लाख बीस हज़ार यहाँ पर आएगा। बेसिकली बत्तीस लाख बीस हज़ार यहाँ पर आएगा, बत्तीस लाख बीस हज़ार ये अमाउंट आ जाएगा। और हमने अट्ठाईस हज़ार को एक सौ पंद्रह से मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि हमें दिख रहा है कि हमने डिबेंचर को इश्यू किया प्रीमियम पे। अब सेम अमाउंट यहाँ पर आ जाएगा, बत्तीस लाख बीस हज़ार यहाँ पर आ जाएगा। क्यों? क्योंकि सेम ही अमाउंट हमने रिसीव किया है और डिबेंचर एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट को क्रेडिट किया है, तो डिबेंचर एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट को ही डेबिट कर देना है नेक्स्ट वाली एंट्री में। ये भी बताया था मैंने। इसके बाद टेन परसेंट डिबेंचर का नाम लिख देना है और यहाँ पर डाल देना अपने फेस वैल्यू। फेस वैल्यू का मतलब है हमने कितने मांगे, हमने तो अट्ठाईस हज़ार पे यानी कि ट्वेंटी एट थाउजेंड डिबेंचर पर जो फेस वैल्यू बनती है वो हंड्रेड बनती है, तो इससे मल्टीप्लाई कर दें। ट्वेंटी एट थाउजेंड तो है ही एज इट इज़, और यहाँ पर हमने दो जीरो से और मल्टीप्लाई कर देना है ये, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ना दो सौ अस्सी के हिसाब से इन्होंने बेसिकली कर दिया है, जबकि यहाँ पे क्लियर कट लिखा हुआ है अट्ठाईस हज़ार। या तो इस अट्ठाईस हज़ार को दो सौ अस्सी बना लेते हैं, बार बार मल्टीप्लिकेशन में प्रॉब्लम नहीं होगी, या फिर जो अट्ठाईस हज़ार से मल्टीप्लाई करो तो आप सेम है आंसर आएगा, ठीक है। अब देखिए सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व में कितना बनता है, पंद्रह रुपये थे सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व में। तो जैसे ही हम अट्ठाईस हज़ार पे डिबेंचर, एक डिबेंचर पे मिलता है प्रीमियम यहाँ पे पंद्रह रुपये का, ठीक है, तो अट्ठाईस हज़ार पर कितना मिला हुआ, जैसे ही आप मल्टीप्लाई करोगे इसको अट्ठाईस हज़ार को आपने मल्टीप्लाई करना है पंद्रह रुपये के प्रीमियम से, तो आपके पास आएगा चार लाख बीस हज़ार, चार लाख बीस हज़ार ऐसे। तो हमारी एंट्री पास कर जाएगी, मैच भी कर जाएगी, अट्ठाईस लाख दो लाख अस्सी और चार लाख बीस हमारा दो लाख अस्सी है क्या है, अट्ठाईस लाख है, अट्ठाईस लाख और चार लाख कितना होगा, बत्तीस लाख बीस हज़ार। एंट्री भी मैच कर गई और यहाँ पर प्रीमियम को आपने रिकॉर्ड करना है, यानी कि इस प्रीमियम को आपने फर्स्ट वाली एंट्री में रिकॉर्ड नहीं करना है, इसको सेकंड वाली एंट्री में रिकॉर्ड करना है। इसके बाद नेक्स्ट केस यानी कि ए के बाद बी केस बनता है, issued thirty thousand debenture, ten percent वाले डिबेंचर है, हंड्रेड रुपीज़ उनकी फेस वैल्यू है, issued at premium of ten percent यानी दस रुपये बन जाएंगे, रिडीमेबल एट प्रीमियम ऑफ पंद्रह परसेंट, यानी कि जो हंड्रेड रुपीज़ का हमारा डिबेंचर है ना, उसको आपने इश्यू किया है एक सौ दस पे और रिडीम करना है उसको एक सौ पंद्रह पे, तो प्रीमियम टू प्रीमियम केस जा रहा है, तो यहाँ पे दो प्रीमियम आ जाएंगे। तो पहली एंट्री तो सिंपल ही बननी है, चाहे कोई भी केस हो। Bank account debit to debenture application and allotment account, और आपने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देना है थ्री थर्टी थाउजेंड डिबेंचर को कितने से मल्टीप्लाई करना है, प्रीमियम का केस है यहाँ पे, तो आपने पहले वाले प्रीमियम से मल्टीप्लाई करना है यानी कि एक सौ दस से, हाँ जी, थर्टी थाउजेंड डिबेंचर को आपने मल्टीप्लाई करना है एक सौ दस रुपये से, तो ये आएगा आपका तीन लाख तैंतीस हज़ार, तैंतीस लाख आना चाहिए यहाँ पे।
तो इस तरीके से आपने पहली वाली एंट्री पास कर दिया। अब सेम यहाँ पे फर्स्ट वाली एंट्री में जो हमने debenture application and allotment account को डेबिट किया था ना, सॉरी क्रेडिट किया था, उसी को आपने नेक्स्ट वाली एंट्री में डेबिट कर देना सेम अमाउंट के साथ, तैंतीस लाख के अमाउंट के साथ मल्टीप्लाई कर देना। इसके बाद loss on issue of debenture बाद में लिखना, पहले आपने डायरेक्ट आ जाना है इसकी टेन परसेंट वाले डिबेंचर जो फेस वैल्यू है वो कितने हैं, तीस हज़ार डिबेंचर को जैसे मल्टीप्लाई करोगे आप हंड्रेड से तो ये ऑलमोस्ट आ जाएगा आपका कितना, तीस लाख। हाँ जी, ये आ गया आपका तीस lakh. Security premium reserve account कितना है, यानी कि अगर हमने एक डिबेंचर को बेचते टाइम दस रुपये का प्रीमियम लिया है, ठीक है, तो तीस हज़ार डिबेंचर पे कितने का लिया हुआ, तीन लाख का, तो यहाँ पे दो जीरो और आ जाएगा ऐसे, तीस हज़ार डिबेंचर है ना, हाँ जी, तीस हज़ार डिबेंचर को जैसे ही आपने सौ से मल्टीप्लाई किया, बस जीरो का थोड़ा सा पंगा रहेगा, दस रुपये का प्रीमियम है तो आ गया आपका तीन लाख, तीन चार पाँच, ठीक है। इसके बाद प्रीमियम और Redemption के रिगार्डिंग यहाँ पे बोला है कि अगर हमने डिबेंचर को रिडीम करते टाइम हमारा जो पैसा जाएगा तीस हज़ार से हो जाएगा पंद्रह, तो यहाँ पर पैंतालीस और यहाँ पे आ जाएगी सारी की सारी चार जीरो, तो ये आ जाएगा आपका चार लाख पचास हज़ार। अब इसी चार लाख पचास हज़ार को आपने डेबिट भी करना है, क्योंकि हमें पता है कि Redemption के टाइम पर हमें पंद्रह रुपये एक्स्ट्रा के हिसाब से चार लाख पचास हज़ार देने पड़ेंगे। और किस अकाउंट में आप डेबिट करोगे, loss on issue of debenture account, जिसकी हम सेपरेट एंट्री भी पास करते थे, ये वाला अमाउंट सेम ही होगा। अब टैली करके देखते हैं तैंतीस लाख और चार लाख पचास हज़ार कितना होता है, हाँ ठीक है ना, देखो तैंतीस लाख ही हो गया, तीस और तीन, तीस लाख और तीन लाख तैंतीस लाख ये भी हो गया, चार लाख पचास हज़ार डेबिट है, चार लाख पचास हज़ार क्रेडिट, तो एंट्री तो मैच कर जानी है इनकी, ठीक है। तो इस तरीके से आपने केस करना है। इसके बाद सी वाला पार्ट, इसमें लिखा है कि एटी थाउजेंड डिबेंचर कंपनी ने इश्यू किए हैं, कौन से वाले, टेन परसेंट वाले डिबेंचर इश्यू किए हैं जिन पर इंटरेस्ट का रेट टेन परसेंट है, हंड्रेड रुपीज़ की उनकी फेस वैल्यू है और पार पर किया है, यानी हंड्रेड रुपीज़ पर ही उनको बेच दिया है, repayable at premium of ten percent जो कि एक सौ दस पे, यानी हंड्रेड से एक सौ दस वाला केस जाएगा। तो पहली एंट्री बिल्कुल सिंपल से bank account debit to debenture application and allotment account, और यहाँ पर आपको एटी थाउजेंड डिबेंचर को मल्टीप्लाई कर देना हंड्रेड रुपीज़ फेस वैल्यू के साथ, तो ये कितना आ जाएगा, अस्सी हज़ार तो है यहाँ पर, दो जीरो यहाँ पर और आ जाएगा, तो ये और ये अस्सी लाख का आपका बेसिकली अमाउंट आ जाएगा, ठीक है। अस्सी लाख आपने यहाँ पे कर देना है, ये आ गया अमाउंट में सभी जगह एरर से पता नहीं प्रिंटिंग में क्या प्रॉब्लम है। इसके बाद सेकंड वाली एंट्री या फिर लास्ट एंट्री भी कह सकते हैं, डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट, यही अकाउंट जो हमने क्रेडिट किया है यहाँ पर डेबिट कर देंगे, डेबिट कर दिया, सेम अमाउंट आपने यहाँ पे ट्रांसफर कर देना है, कर दिया अमाउंट। इसके बाद आ जाना है आपने सीधा फेस वैल्यू पर, टेन परसेंट वाले डिबेंचर जो फेस वैल्यू है वो कितनी है, वो है यहाँ पर हमने तो एट्टी थाउजेंड डिबेंचर पे मांगे थे हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, एट्टी थाउजेंड डिबेंचर मांगे थे यानी कि अस्सी लाख, ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पर प्रीमियम ऑन Redemption भी है, कितना है यहाँ पर अस्सी हज़ार डिबेंचर पे। अगर एक डिबेंचर पे हमें प्रीमियम का पैसा मिल रहा है, प्रीमियम ऑन Redemption यानी टेन रुपीज़ मिल रहा है, सॉरी पे करना पड़ रहा है, तो यहाँ पर आपको आठ लाख रुपए पे नहीं करने पड़ जाएंगे, अस्सी हज़ार और यहाँ पर आपने दो जीरो और ऐड कर देना, आठ लाख की अमाउंट यहाँ पे पे करना पड़ेगा। और यही हमारा लॉस भी है, ठीक है। यानी कि आज हमें दिखाई दे रहा है कि जिस डिबेंचर को हम आठ लाख में ले रहे हैं ना, अस्सी लाख में ले रहे हैं, रीपेमेंट के टाइम पर हमें उस अस्सी लाख में आठ लाख रुपए और भी ऐड करने पड़ेंगे, यानी दस रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे हर डिबेंचर पे। तो यही हमारा लॉस भी है, लॉस होने से वो डिबेंचर को डेबिट कर देंगे और प्रीमियम ऑन Redemption के नाम से क्रेडिट कर देंगे। तो इस तरीके से आपने सभी एंट्रीज को पास करना है, सभी में हम सेम ही रहेगा। यानी कि अगर आप एक बार कॉन्सेप्ट समझ जाते हो तो फिर आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। स्टार्टिंग के जो तीन केस है तो सिंपल से हैं, बस इन्हीं छः एंट्री को आप स्क्रीनशॉट ले लो और आपको यही छः एंट्री यहाँ पे समझनी है। पहला केस सभी में सेम है, bank to debenture application, bank to debenture application, bank to debenture application, bank to debenture application, सभी में बिल्कुल सेम है। बस याद रखना है कि यहाँ पर पार था तो हंड्रेड है, प्रीमियम था तो एक सौ दस है, डिस्काउंट था तो नब्बे है पहली एंट्री में। यहाँ पे पार है तो हंड्रेड, प्रीमियम है तो एक सौ पाँच, डिस्काउंट है तो नब्बे। यानी कि इश्यू के टाइम पर ही हम रिकॉर्ड कर लेते हैं अमाउंट की फॉर्म में, समझे। यहाँ पे बैंक टू डिबेंचर एप्लीकेशन तो अमाउंट की फॉर्म में हम उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं और बाद में हम उसको बताते हैं एक सौ दस रुपये किस चीज़ के, दस रुपये सिक्योरिटी प्रीमियम के, सेकंड वाली एंट्री में बताते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपने सभी एंट्री करनी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।